नमस्कार मैं हूँ प्रिया आजे 27 तवंबर हमारे तुआरा पुछी चारे सवालों के जवाब को देखकर हमारी टीम ने यह फैसला किया है कि अब हम अपने विवर्स को कुछ कीर्ववे भी देंगे जो कि इस वीडियो को एंड तक देखें और ध्यान से सुने तो आएए जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को इंडियन नेवी ने निकाली बंपर भरतियां बेरुजगार युवाओं के लिए खुश खबरी भारतिया नौसेना ने लगभग 400 नौसेनिकों की बहाली के लिए आवेदन की मांग की है जिसके लिए सभी एकशुक अभ्यर्थी 28 नवंबर तक आवेदन भर सकते हैं वही इन पदों पर आवेदन भरने के लिए अगर हम साक्षनी क्योगिता की बात करें तो अभ्यर्थी को दस्वी पास होना अनिवारे होगा वही इन पदों पर केवल 1 ऑक्टूबर 2000 से 30 सितंबर 2003 के बीच जन में सिर्फ अविवाहित पुरुष ही आवेदन भर सकते हैं इच्छों का भ्यर्थी www.joinindiannavy.gov.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं साथ ही साथ इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारे भी ले सकते हैं कल से शुरू हो चुके चातरसंग चुनाफ के लिए नामांकन पटना युनिवर्सिटी में चातरसंग चुनाफ का आगाज हो चुका है जिसकी तहट नामांकन की प्रक्रिया भी कल से शुरू हो गई है जो की कल तक यानि के 28 नवंबर तक जारी रहेगी मगर फॉर्म खरीदने की आखरी तारिक 26 नवंबर ही थी हाला कि नामांकन दर्च करने की समय सीमा कल तक होगी आपको बता दे सारी प्रक्रिया होने के बाद विश्विद्याले नामांकन की आखरी सूची एक दिसंबर को जारी कर देगा बिहार के इस गाउं में लोगों को नहीं पढ़ता प्यास की कीमत से फर्क राज में प्यास की बढ़ती कीमत ने हर घर में रसोई के बजट को बिगार दिया है पट्ना में प्यास 80 रुपे प्रतिकिलो के भाव से बेचा जा रहा है बिहार का एक छोटा सा गाउं प्यास के बढ़ते और घर्टे दामू से बिलकुल भी प्रभावित नहीं होता है जहानवाद के चीरी पंचायत के इस गाउं में कोई भी प्यास लहसुन का सेवन नहीं करता है यहां तक कि इस गाउं में प्यास और लहसुन को बाजार से घर में लाना भी मना है क्योंकि इस गाउं में ठाकुर बारी मंदिर की असी मानेता है ग्रामीनों का कहना है कि ठाकुर जी के मंदिर में पुर्खों ने उस गाउं में प्यास के सेवन पर रोक लगा दिया था प्रतियोगिता के आयोजन अधिहक्ष सिहान अविनाश कुमार ने बताया कि आयोजित की गई इस प्रतियोगिता के विजेताओं को 27 नवंबर को पुरस्कृत किया जाएगा। अधिकांश समस्याएं, गरीबी और अग्यानता से आती है। इसलिए यह बहुत जरूरी है कि सिक्षा के छेतर में सभी लोगों को समान अवसर प्रदान किया जाए। कायम रखने में कामियाब होती है या शिफ्षेना कॉंग्रिस एंसीपी गटबंदर अपना भहुमत साबित कर सरकार गठन करती है। वही उप मुख्य मंत्री और मुख्य मंत्री पत पर शपत ग्रहन करने वाले अजीत पवार और देविंत फड़नविस ने फ्लोर टेस्स से पहले ही अपने अपने पदों से इस्तिफा दे दिया है। जमोई के युवाओं ने किया बिहार का नाम रौशन। जारी के वे निर्देश में उन्होंने बताया है कि अब कोई भी सरकारी का जैसे की प्रेस कॉन्फरेंस, मीटिंग, सेमिनार और किसी भी योजनाओं के शुभारम का कारिक्रम होटेल परिसर में नहीं किया जाएगा। करते वे कहा है कि राजगीर में जलस्तर में भारी गिरावट देखने को मिल रही है। कि अधिसूशना जारी करती गई है। कि जब कुछ सालों पहले मुझे मेरी प्रेमिका का फोन आया तो मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि वो ही है। मुझे लगा भी नहीं था कि अब वो इस दुनिया में होगी मगर उसकी आवाज सुनकर मुझे यकीन हो गया कि वो ठीक है। बिहार के पूर्वी चमपारन के केसरिया स्थूप में आपको मिलेगी ये सुविधाएं। रूप में तब्दील हो गया था जिसकारण उसके ऊपर मंदिर की स्थापना कर दी गई थी उनने सो अंठान में में जब खुदाई शुरू हुई तो प्राक्रितिक विभाग को इस स्थूप की जानकारी मिली तब से लेकर अब तक इस स्थूप को निकालने का काम को पहचान गिया था जिससे कि उन्होंने अपने कॉलेज की दनों से ही मॉडलिंग और आक्टिंग के चोटे मोटे प्रॉजेक्स को करना शुरूर कर दिया था जिसके बाद उन्होंने विग्यापन की दुनिया में कदम रखा जहां जानी बाणी मानी कंप्शन उन्हें आयरुवेदिक साइंस ने निकाली रिक्तियां, Central Council for Research आयरुवेदिक साइंस ने LDC और UDC के 66 पदों पर रिक्तिया निकाली है, इन पदों पर आवेदन भरने की साक्षनी के योगिता कि अगर हम बात करें तो इसी भी मानेता प्राफ्ट बोट से 10 प्लस टू की डिग्री रहना अनिवारे होगा, साथी साथ कंप्यूटर टाइपिंग अंग्रेजी में 35 डबलू पीम और हिंदी में 30 डबलू पीम भी जरूरी होगा, यही हाल बिहार में भी देखने को मिल रहा है, मगर बिहार में लोगों की सुविधा को देखते वे विसकोमान और नफेट सस्ते दामें प्यास दोगों को मुहया करवा रहा है, मगर प्याज लेने वालों की कतार इतनी बढ़ गई है कि प्याज की बिक्री को एसके पूरी पार्क तक ले जाकर बेशना पड़ा तेजस्वी आदब के बयान पर भाजपा नेता ने दिया जवाब 10 देसंबर तक 3.1.9 प्रात्मिक सिख्षकों को मिल जाएगा उनका वेतन भिहार सरकार ने राजप के प्रारंबिक सिख्षकों को वेतन मुहया करवाने का निर्देश दिया है सेयद महमूद अश्रफ ने कहा दुनिया को अलविदा जदियों के वरिशनेता सेयद महमूद अश्रफ ने दुनिया को अलविदा कह दिया है जग्दानंद के प्रदेश अध्यक्ष बनते ही आक्टिव होए तेज प्रताब राजनीती से दूर चल रहे नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादफ के बड़े भाई तेज प्रताब यादफ अफ पॉलिटिक्स में आक्टिव नजर आने लगे हैं राज़ द्वारा जग्दानंद सिंग को प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने के बाद तेज प्रताब यादफ भी राजनेतिक गतिवीधियों का हिस्सा बनने लगें इसी क्रम में तेज प्रताब यादफ राज़त के मुख्याले पहुचे जहां उन्होंने पार्टी के नेताओ से मुलाकात कर राजनेति कारेक्रम का मुआयना किया अब आई ये जानते हैं सराफा बजार और पेट्रॉल डीजल के क्या थे भाव अगर हम सराफा बजार की बात करें तो सोने का भाव 26 तमवंबर को 22 कैरेट के लिए प्रती 10 ग्राम 37,540 रुपे था वही 24 कैरेट के लिए प्रती 10 ग्राम 49,410 रुपे था महीं अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रती किलो 46,300 रुपे था जदियू के प्रधान महासचेफ केसी त्यागी ने महाराश्ट में जारी राजनेतिक उथल पुथल पर अपनी प्रतिक्रिया दिये उन्होंने अपने जारी किये गया बयान में यह कहा है कि देश में काफी सवे से राज़िपाल की भूमी का पर सवाल उठते रहे हैं ऐसा ही वाक्या बिहार में भी हुआ था जब बिहार के राज़िपाल बुटा सिंग ने अपने कारेकाल में मुख्यमंत्री नितीश कुमार को मुख्यमंत्री बनने से रोग दिया था ऐसा ही कुछ मंजर अब महराष्ट में भी देखने को मिल रहा है धोनी मार्च में कर सकते हैं अंतराष्ट्य क्रिकेट में वापसी वर्ड कप के बाद से ही क्रिकेट से दूर है पूर्फ भारतिय कप्तान MS धोनी अगले साल IPL से पहले मार्च महीने में अंतराष्ट्य क्रिकेट में वापसी कर सकते हैं दरसल बांगलादेश क्रिकेट बोर्ड धाका के शेरे बंगला क्रिकेट स्टेडियमें अगले साल 2020 में होने वाले मैच के लिए बांगलादेश क्रिकेट बोर्ड ने अच्वा हवा चलने से ठंड का असर बढ़ने लगा है। अच्वा चलने से ठंड का असर भी दिखने लगेगा। रामचंद्र पूर्वे को प्रदेश अध्यक्ष नहीं बनाए जाने पर बोले तेज़ प्रताप यादव, राज़त सुप्रीमो लालुप्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज़ प्रताप यादव ने राज़त द्वारा रामचंद्र पूर्वे की जगे जगदानन को राज़त का प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने पर कहा है कि रामचंद्र पूर्वे हमारे अंकल की तरह हैं, हमारे बीच में मदभेद जैसी कोई बात नहीं है, चाचा भतीजा में कैसे किसी भी तरह का मदभेद हो सकता है तो अब आईए बात करते हैं गिववे के बारे में, गिववे वन के बिनर की घोशना हम लोग 28 नवंबर को करेंगे, तो आप इसी तरह अपना प्यार बरकरा रखें अब बारी आती है गिववे 2 के सवाल पे, अपने जिले के प्यास के भाव कमेंट बॉक्स में बताए, प्यास की बढ़ती कीमत का मूल कारण क्या है और इससे निजात कैसे प्राप्त कर सकते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताए गिववे 2 को लेने के लिए सिर्फ कमेंट करना काफी नहीं होगा, इसके लिए हमारी आज की वीडियो पर भी 5000 लाइक्स होना अनिवार होगा, जिसके पर शात हम यूट्यूब राणनम कमेंट पिकर से कमेंट पिक करेंगे, जिसके बाद हम जीतने वाले वीवर को गिवव